अब पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ प्लान, कितने प्रकार का प्लान होता है, ठीक है ना। surface plan हो गया, underground plan हो गया, ventilation plan, joint survey plan, geological plan और वाटर डेंजर प्लान। ये इतने प्रकार का Mine Plan होता है। और ये जो vertical projection of the mine working, ये अलग चीज है, ठीक है ना, ये अलग चीज है। अब इसमें स्टार्ट करते हैं surface plan. देखो ये surface plan है, ठीक है ना, जितना भी जूम किए इतना ही तक जूम हो पाया, बाकी कुछ दिखेगा ही नहीं इसमें। तो ऐसा ही सरफेस surface plan ये होता है कि इसमें जो भी सरफेस फीचर, देखो यहाँ पे कुछ कुछ दिखेगा, ठीक है ना, वेस्ट डंप कहाँ है, सीपेज कहाँ हो रहा है, वाटर कहाँ पे जमा है, बिल्डिंग कहाँ है, रोड कहाँ है, वाटर बॉडी कहाँ है, ये सारा चीज दिखा देना है। मतलब surface plan में क्या रहेगा, a surface plan showing every surface feature within the boundaries. मतलब ये अपना माइंस का बाउंड्री है, तो ये क्या कहते हैं, बाउंड्री के अंदर कुछ भी सरफेस फीचर रहेगा, या टेलीफोन हो गया, ठीक है ना, टेलीफोन हो गया, या टेलीग्राफ हो गया, या पावर ट्रांसमिशन लाइन हो गया, वाटरमैन हो गया कि पानी वगैरह का लाइन हो गया, ट्रैम लाइन हो गया, होता है ना कोलकाता वगैरह में क्या चलता है, ट्रैम, ट्रैम लाइन चलता है ना रोड पे, उसी तरीके से अगर मान लो कुछ ट्रैम लाइन वगैरह आ गया, रेलवे हो गया, रोड हो गया, <clears throat> रिवर हो गया, वाटर कोर्स हो गया, रिजर्वायर हो गया, टैंक हो गया, बोरहोल हो गया, shaft, incline opening, open cast working, subsidence और बिल्डिंग ऑन द सरफेस। जो भी surface plan में शो करना है, क्या है, जो भी माइन बाउंड्री के अंदर जो भी सरफेस फीचर रहेगा ना, वो सारा को हम लोग शो कर देंगे, ठीक है ना। तो एक क्वेश्चन आता है कि which of the following feature shall be shown in the surface plan, कि surface plan में हम लोग क्या फीचर शो करना चाहिए, बोरहोल, शाफ्ट, रिवर या ऑल करना चाहिए। तो surface plan में क्या करना चाहिए हम लोग, देखो सारा चीज है, बोरहोल भी है, शाफ्ट भी है, रिवर भी है, तो ये सारा चीज हम लोग surface plan में शो करेंगे। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है surface plan से, लेकिन क्वेश्चन आने के चांस बहुत कम है surface plan से। क्या क्या दिखाना है इसमें ये ध्यान रखो, पानी से रिलेटेड कोई भी चीज रहा, ठीक है ना, एक तरीके से देखो ध्यान दो कि पानी से रिलेटेड कोई भी चीज रहा तो इसके अंदर क्या क्या आ गया, रिवर आ गया, वाटर कोर्स, रिजर्वायर, सारा ये सब पानी से रिलेटेड चीज है। वाटर कोर्स रिजर्वायर क्या होता है? कोई स्मॉल रिवर और an artificial passage of water, मतलब छोटी नदी या कृत्रिम जलमार्ग या छोटी नहर। और एक का मीनिंग क्या होता है? बड़ा जलाशय जिसमें विशेष क्षेत्र नगर आदि के जल संचित हो, ठीक है ना। तो वाटर कोर्स और रिजर्वायर मतलब यही होता है। तो पानी से रिलेटेड चीज है, ठीक है। ये क्या हो गया? पानी से रिलेटेड चीज। अब हो गया वायर से रिलेटेड चीज, ठीक है ना, वायर वगैरह से। तो क्या हो गया तुम्हारा इसमें वायर में, कहीं भी टेलीफोन वगैरह जो भी आ गया, मान लो टेलीफोन, टेलीग्राफ, पहले चलता था ना टेलीग्राफ वगैरह यार, और पावर ट्रांसमिशन लाइन, अरे कि यहाँ पे वाटर मैन भी जोड़ दो, ठीक है ना। पानी से रिलेटेड में क्या हो गया, वाटर मैन भी हो गया। वायर में क्या हो गया, मान लो टेली टेलीफोन हो गया, टेलीग्राफ हो गया, पावर ट्रांसमिशन लाइन हो गया, पावर ट्रांसमिशन लाइन। और एक पानी से रिलेटेड और क्या मिल जा रहा है, टैंक भी मिल जा रहा है, ठीक है ना। टैंक भी पानी से रिलेटेड है। तो पानी से रिलेटेड कितना आ गया है, पाँच या छः, देख लो, अलग पेन कलर चेंज कर ले रहे हैं। रिवर हो गया, वाटर कोर्स हो गया, टैंक हो गया, रिजर्वायर हो गया, वाटरमैन हो गया, पाँच हो गया पानी से रिलेटेड वाला। ट्रांसमिशन लाइन वगैरह जो भी उससे रिलेटेड क्या हो गया, वायर से रिलेटेड टेलीफोन हो गया, टेलीग्राफ हो गया, पावर ट्रांसमिशन लाइन हो गया, telephone, telegraph, power transmission line, ठीक है ना। अब रोड वगैरह से रिलेटेड क्या हो गया, मतलब ट्रैक रिलेटेड, रोड रिलेटेड क्या हो गया, एक हो जाएगा उसमें ट्रैम लाइन हो जाएगा, ट्रैम लाइन, रेलवे हो गया, रोड हो गया, ठीक है ना। ये हो गया रोड से रिलेटेड चीज, ट्रैम लाइन भी आ गया, रेलवे भी आ गया, रोड भी आ गया, ठीक है ना। ट्रैम लाइन, रेलवे, रोड, ये तीन चीज हो गया। अब क्या बच रहा है तुम्हारा यहाँ पे, अब हो गया mining से रिलेटेड। मान लो बाउंड्री के अंदर ओपन कास्ट वर्किंग आ गया, ठीक है ना, mining हो गया। और जो माइंस चल रहा है, मान लो कोई माइंस चल रहा है तो शाफ्ट आ गया, या इंक्लाइन हो सकता है, या कोई हम लोग बोरहोल ड्रिल किए हुए हैं, बोरहोल ड्रिल किए हुए हैं, तो ये सारा चीज आ गया। इस तरीके से थोड़ा ध्यान रखना माइंड में, ठीक है ना। ओपन कास्ट वर्किंग आ गया, शाफ्ट आ गया, इंक्लाइन आ गया, बोरहोल आ गया, और एक हो गया कोई भी बिल्डिंग वगैरह आ गया। तो, तो इतना सारा चीज है surface plan में शो करने का, ठीक है। इस तरीके ध्यान रखना, पानी से रिलेटेड क्या क्या है, तो ये ध्यान रखो, पाँच चीजें पानी से रिलेटेड। वायर से रिलेटेड क्या है, telephone, telegraph, power transmission line. Road से रिलेटेड क्या हो गया, tram line, railway, road. Mining से रिलेटेड मान लो उसके लिए बोरहोल करते हैं, इंक्लाइन बनाते हैं, शाफ्ट बनाते हैं, ओपन कास्ट वर्किंग हो गया। और आसपास में कोई बिल्डिंग रहा तो वो सारा चीज दिखाएँगे, और कोई चीज तो छूट नहीं गया है। और मान लो एक सब्सिडेंस छूट रहा है, सब्सिडेंस एक रख लो ध्यान, वो माइनिंग के अंदर ही लिख लेना, ये सब्सिडेंस हो गया। तो ये सारा चीज होता है surface plan में हम लोग शो करते हैं। तो ये मान लो surface plan है, ठीक है ना, देखो हाउस शो कर रहे हैं, न्यू हाउसेज, रिवर शो कर रहे हैं, ठीक है ना। पानी से रिलेटेड जो भी चीज रहा बताएँ, पॉन्ड वगैरह भी दिखा रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वहाँ लिखा नहीं है लेकिन पॉन्ड वगैरह भी दिखा सकते हैं, ठीक है ना। कोई भी बिल्डिंग हो गया, देखो स्कूल वगैरह भी हो सकता है, लेकिन 200 मीटर के अंदर रहेगा तो ही दिखाना है, ठीक है ना। क्या दिखाना है, 200 मीटर नहीं, मतलब विद इन जो बाउंड्री के अंदर रहा उसी को surface plan में हम लोग शो करते हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं underground plan. Surface plan ध्यान रखना ए में दिया हुआ है, surface plan किसमें दिया हुआ है, ए में दिया हुआ है, ठीक है ना। वन का ए है ना, पैंसठ का वन का ए में दिया हुआ है surface plan, क्योंकि आगे कहीं जगह बहुत जगह ए बी सी डी करके मिलेगा। तो ए में क्या दिया हुआ है surface plan, बी में क्या दिया हुआ है underground plan. अब underground plan में क्या रहेगा, देखो underground plan है मेरे पास नहीं है। underground plan में क्या रहेगा कि पोजीशन, पहले तो है कि underground plan बना रहे थे किसके लिए, माइंस में कहीं अंडरग्राउंड में वर्किंग चल रहा होगा तो उसका तो रहेगा ही। तो position of the working of the mine below ground, कि क्या है अपना वर्किंग का पोजीशन बिलो ग्राउंड माइंस में, वो रहेगा। सेकंड में क्या हो गया, every borehole and shaft with with depth. अब ये देखो बोरहोल एंड शाफ्ट तो था ओपन कास्ट में भी, लेकिन डेप्थ के साथ नहीं था। surface plan में क्या था कि बोरहोल और शाफ्ट वहाँ भी दिखाना है, लेकिन डेप्थ के साथ वहाँ नहीं दिखाना। अब क्या है, हम लोग सरफेस अभी सर, सर्वे कहाँ कर रहे थे, सरफेस वाला सर्वे कर रहे थे, तो सरफेस में क्या हो गया, ये मान लो शाफ्ट हो गया, ठीक है ना। ये मान लो इधर कहीं बोरहोल है, ये बोरहोल हो गया, तो बोरहोल कहाँ है लोकेशन सिर्फ दिखा देंगे, लेकिन क्या डेप्थ है वो नहीं दिखाना है। लेकिन जब हम लोग अंडरग्राउंड में पहुँचे, अब क्या है कि अंडरग्राउंड में कर रहे हैं सर्वे, अंडरग्राउंड में सर्वे कर रहे हैं, तो उस केस में जो बोरहोल है उसका डेप्थ के साथ दिखाना है, या जो शाफ्ट है उसको डेप्थ के साथ दिखाना है। तो ये ध्यान रखना, every borehole and shaft with depth. Incline opening वहाँ भी था, यहाँ भी है incline opening. Cross major drift, drift कहाँ आता है, ड्रिफ्ट तो हमेशा अंडरग्राउंड में ही आता है ना। ड्रिफ्ट क्या होता है, कि मान लो एक ही सीम है, ठीक है, एक ये सीम था, ये जाके दो पार्ट में बट गया, मान लो एक हो गया टॉप सीम, एक हो गया बॉटम सीम। मान लो ये बॉटम सीम हो गया, ये टॉप सीम हो गया, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में जो कनेक्शन करते हैं ना, तो उसी को ड्रिफ्ट बोला जाता है। और ड्रिफ्ट जनरली स्टोन में बनाया जाता है। ड्रिफ्ट कहाँ बनाया जाता है? स्टोन में बनाया जाता है। जब तुम लोग को ईएमटी में बहुत सारे लड़के लोग हैं <clears throat> ड्राइवेज <clears throat> पढ़ाया जा रहा होगा, तो वहां पे तुम लोग को ड्रिफ्ट के बारे में बताया होगा। तो ड्रिफ्ट क्या होता है कि मान लो एक सीम आया, होता है ना बहुत जगह दो सीम रहा, टॉप वर्किंग चल रहा है, बॉटम वर्किंग चल रहा है। अब ये दोनों के बीच में कनेक्शन करना है, बीच में क्या आ गया, पत्थर है, तो ये जो कनेक्शन कर रहे हैं ना, ये दोनों के बीच में, इसी को ड्रिफ्ट बोला जाता है। तो ड्रिफ्ट को दिखाएंगे। और अंडरग्राउंड में क्या होता है, अंडरग्राउंड में जो जो चीज नजर आ रहा है, गोफ नजर आएगा, कोयला निकल गया वो गोफ दिखाएंगे। फायर स्टॉपिंग दिखाएंगे, जो स्टॉपिंग वगैरह बनाते हैं वो फायर स्टॉपिंग दिखाएंगे। सील, फायर स्टॉपिंग में ही सील लगा हुआ होता है ना। वाटर डैम दिखाएंगे, अगर मान लो अंडरग्राउंड में वाटर डैम का कंस्ट्रक्शन करके रखा गया है, जहाँ पे पानी वगैरह स्टोर किया जा रहा है, एक तरीके से वही हो गया। सम वाटर डैम थोड़ा बहुत डिफरेंस है, ठीक है ना, खाली इसका अच्छा से कंस्ट्रक्शन करना पड़ता है। तो इसका जो वाटर डैम का क्या थिकनेस रहेगा, क्या हाइट रहेगा, वो सारा डायमेंशन दिखाना होगा। और पंपिंग स्टेशन कहाँ है और हॉलेज रोडवे कहाँ है, तो ये सारा अंडरग्राउंड वाला ही चीज़ है, ठीक है ना। ये सारा क्या है, अंडरग्राउंड वाला ही चीज़ है। क्या क्या है इसमें, पहला तो हो गया borehole and shaft with depth, साथ में अगर इंक्लाइन है तो इंक्लाइन दिखाएंगे, ठीक है ना, ड्रिफ्ट दिखा देंगे। तो ये सारा चीज मान लो सेम टाइप से है, ठीक है ना। ड्रिफ्ट हो गया, इंक्लाइन हो गया, शाफ्ट हो गया, बोरहोल हो गया, ये चार चीज हो गया। अब हम लोग क्या अंडरग्राउंड पहुंच गए हैं, अंडरग्राउंड में गोफ दिखा देंगे, ठीक है ना। स्टॉपिंग रहेगा, स्टॉपिंग दिखा देंगे, सील दिखा देंगे, वाटर डैम दिखा देंगे, पंपिंग स्टेशन रहेगा ही, और हॉलेज रोड में सारा चीज दिखा दो अंडरग्राउंड वाला। अब है कि मान लो सरफेस में कोई, कोई चीज है तो उसको कैसे दिखाएंगे, तो क्या है, एवरी इंपॉर्टेंट सरफेस फीचर, यही इंपॉर्टेंट है, ये सब उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन तीसरा पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि every surface feature, important surface feature within the boundaries, जो भी सरफेस फीचर है इंपॉर्टेंट वाला, जो माइंस के बाउंड्री के अंदर है, within the boundary, such as क्या हो गया, railway, road, river, stream, water course, tank, reservoir, open cast working, building, ठीक है ना, which is within 200 metre of any part of the working measured on the horizontal plane. मतलब क्या है इसका, इसका मतलब ये 200 मीटर वाला डिस्टेंस ध्यान रखना है कि underground plan में हम लोग एवरी सरफेस फीचर दिखाएंगे, इंपॉर्टेंट सरफेस फीचर जो माइंस बाउंड्री के अंदर है। लेकिन मान लो ये सरफेस हो गया, ठीक है ना, ये क्या है मेरा सरफेस है, और हम लोग मान लो शाफ्ट से अंडरग्राउंड गए, तो मान लो बाउंड्री तो रहता है ना, ये मान लो सरफेस का इतना बाउंड्री है, तो हम लोग माइंस का भी अंडरग्राउंड में ऐसा ही कुछ बाउंड्री, ये मान लो सरफेस का बाउंड्री हो गया, अंडरग्राउंड में हम लोग कहीं काम कर रहे हैं, ठीक है ना, अंडरग्राउंड में मान लो इधर इधर कहीं काम कर रहे हैं, तो क्या था उसमें कि every surface feature within the mine boundary such as railway, road, river, मतलब रोड से रिलेटेड, पानी से रिलेटेड, माइनिंग से रिलेटेड और building, which is within 200 metre of any part of the working measured on the horizontal plane। कि ये मान लो ये माइन का बाउंड्री है, अंडरग्राउंड में इसका पॉइंट ट्रांसफर कर सकते हैं कोई रिलेशन सर्वे करके। अब है कि यहाँ पे वर्किंग चल रहा है ना, तो माइन बाउंड्री के अंदर है और यहाँ वर्किंग प्लेन से हॉरिजॉन्टल प्लेन में ये 200 मीटर है, ये 200 मीटर वाला डिस्टेंस में रहे, तो हम लोग उस चीज को दिखाएंगे। जैसे मान लो माइन बाउंड्री के अंदर है, लेकिन वो यहाँ से अगर मेजर कर रहे हैं 300 मीटर की दूरी पर है, तो उस केस में उसको नहीं दिखाएंगे। जैसे मान लो ये माइन बाउंड्री हो गया और ये इधर कहीं डिस्टेंस मान लो ये 300 मीटर हो गया, हॉरिजॉन्टल प्लेन बोल रहा है, ये हॉरिजॉन्टल हो गया, ये 300 मीटर हो गया, ठीक है ना, तो उस केस में 300 मीटर वाला को नहीं दिखाएंगे, जहां वर्किंग चल रहा है वहां से 200 मीटर वाले तक को ही दिखाएंगे, ठीक है ना। 200 मीटर मान लो नदी आ गया, रिवर आ गया, झरना आ गया, कुछ भी आ गया, बिल्डिंग आ गया, वो सारा चीज को हम लोग underground plan में शो करेंगे। तो यही है 200 मीटर का मीनिंग, तो ये ध्यान रखना, ठीक है ना। और इसमें क्या क्या दिखाएंगे, पहले ये देख लो कि position of every roll wash out dyke, ठीक है ना। रोल क्या होता है कि ये मान लो रूफ रहा, ये ये रूफ है, ठीक है ना, तो रूफ में बहुत बार ऐसे करके निकला हुआ रहता है, ठीक है ना, तो ये रोल हो गया, ये ऐसा करके निकला हुआ रहेगा रूफ तुमको, तो ये रोल हो गया, ये रूफ में अलग से निकला हुआ निकल जाता है। वॉश आउट क्या हो गया, कहीं इस तरीके से गड्ढा मिल जाएगा, मतलब वहां वाला मटेरियल निकल जाएगा, यहाँ कुछ रहेगा नहीं, रूफ यहाँ से यहाँ तक रहेगा, यहाँ गड्ढा रहेगा, ये वॉश आउट होता है। एक होता है डाइक होता है और एक सील होता है, है ना। डाइक इस तरीके से वर्टिकल होता है और सील होता है हॉरिजॉन्टल होता है।
सब ये सब क्या है, जियोलॉजिकल डिसकंटिन्यूटी है। तो हम लोग underground plan में अगर कहीं रोल मिलेगा, वॉश आउट मिलेगा, डाइक मिलेगा या फॉल्ट, तो फॉल्ट का अमाउंट क्या है, उसका डायरेक्शन ऑफ थ्रो क्या है और हेड क्या है वो देख लो जरा। फॉल्ट क्या होता है कि ये एक ऐसा सीम आ रहा था, ठीक है ना, अब सीम क्या हुआ है, डिस्प्लेस्ड हो गया मान लो, ये सीम क्या हो गया, कुछ भी टेक्टोनिक फोर्सेज वगैरह के कारण क्या हो गया, ये सीम टूट कर नीचे स्लाइड कर गया, इस तरीके से हो गया। तो बोला है कि हेड क्या है, उस थ्रो क्या है, हीव क्या है, ऐसा कुछ बोला है। तो हेड क्या होता है, ये जो वर्टिकल लाइन है ना, ये वर्टिकल जो ये फॉल्ट प्लेन से एंगल बनाता है, यही हेड कहलाता है। तो ये क्या है, इंक्लाइनेशन ऑफ फॉल्ट प्लेन, ये क्या हो गया, फॉल्ट प्लेन हो गया विथ वर्टिकल, ये वर्टिकल हो गया। तो ये जो फॉल्ट प्लेन का जो इंक्लाइनेशन रहेगा वर्टिकल से, ये हेड कहलाता है। थ्रो क्या होता है कि ये वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, ये जो ऊपर से नीचे आ गया है तो ये वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, तो ये थ्रो कहलाता है। और हीप क्या कहलाता है, ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना हुआ है, हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, ये हीप कहलाता है और ये थ्रो कहलाता है। दो थ्रो लिखा हुआ है। It is the vertical distance displacement between the hanging wall and foot wall. अब हैंगिंग वॉल फुट वॉल, जैसे मान लो ऐसा कोई एक और बॉडी है, ठीक है ना, तो जिसको वो दबा के रखा हुआ है वो फुटवॉल हो गया, और इसको और ये और बॉडी को के ऊपर में जो लाई कर रहा है ये हैंग वॉल हो गया, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। फुटवॉल मतलब जो नीचे की ओर दबा हुआ पोर्शन है वो फुटवॉल हो जाएगा, जो ऊपर की ओर है और बॉडी के ऊपर वो हैंगिंग वॉल हो जाएगा। तो क्या है वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन, ये फुटवॉल था, ये हैंगिंग वॉल था, हैंगिंग वॉल क्या हुआ है, फुटवॉल के रिस्पेक्ट में स्लाइड कर गया है। तो ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है फुट हैंग वॉल और फुट वॉल के बीच का वर्टिकल डिस्टेंस है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, थ्रो बोलेंगे। और हीव क्या हो गया, हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट जो हो गया हैंगिंग वॉल और फुट वॉल के बीच में, वो हीव कहलाता है। तो हमको क्या दिखाना है, ये हेड दिखाना है और ये थ्रो दिखाना है, बस ये ध्यान रखना। Every fault with the amount and direction of throw and head. तो थ्रो हेड क्या होता है वो सिर्फ समझे, बाकी कुछ नहीं। अब एक यहाँ, यहाँ पे क्या है ये चीज में, such section of the seam edge may be necessary to show any substantial variation. मतलब क्या है कि कोई सीम ऐसा आ रहा था, ठीक है ना, अब अचानक से क्या हो गया, सीम ऐसा आते आते वो ठीक हो गया सीम, ठीक है ना, थिक सीम हो गया।
कुछ ऐसा जो नॉर्मल था नॉर्मल नहीं रहा, वो कुछ उसका चेंज हो गया, या वेरिएशन इन थिकनेस हो सकता है, ठीक है ना, या उसका करेक्टर में चेंज हो जाए। मान लो उसी में ऐसा ही है, लेकिन यहाँ तक देख रहे हैं कोयला जो मिल रहा है वो अलग क्वालिटी का हो गया, मान लो यहाँ हाई कार्बन वगैरह मिल रहा है और इधर कोयला का मान लो करेक्टर ही चेंज हो जा रहा है, ठीक है ना, उस केस में। और साथ में showing the working section and such section of the strata sunk or driven in the mine और proved by boring as may be available, या बोरिंग वगैरह कुछ हम लोग किए हुए हैं ना, तो वो सारा चीज को <clears throat> वो सारा का सेक्शन हम लोग underground plan में दिखाते हैं। तो यहाँ से ये क्वेश्चन पूछता है कभी-कभी कि सब मतलब underground Mine Plan में क्या शो करते हैं, तो substantial variation in the thickness, मतलब सीम का थिकनेस में अचानक से कुछ चेंज आ जा रहा है, या उसका प्रोपो, प्रो, क्या कहते हैं करेक्टर या प्रॉपर्टीज में उसका चेंज आ जा रहा है, तो वो सारा दोनों को हम लोग वहाँ पे उसका दिखाना पड़ता है। साथ में वर्किंग सेक्शन कहाँ है, हम लोग वर्किंग कहाँ पे चल रहा है वो दिखाएँगे, और साथ में अगर हम लोग कुछ ड्रिवन किए हुए हैं, बोरहोल वगैरह कुछ भी वैसा हम लोग ड्रिवन किए हुए हैं, तो वो सारे चीज को दिखाना पड़ता है। तो इसमें मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला 200 मीटर वाला हमेशा ध्यान रखना। और एक ये जनरल डायरेक्शन रेट और डिप ऑफ स्ट्राटा, कि स्ट्राटा कितना एंगल पे डिप करा, 30 डिग्री, 20 डिग्री, 40 डिग्री, 60 डिग्री जो भी है, तो उसका डिप डायरेक्शन क्या है वो सारा चीज इसमें दिखाना पड़ता है underground plan में। क्या बोला जाता है ये तुम लोग भी देखे होगे सभी लोग कि जब भी underground plan को अपडेट किया जाता है, ठीक है, मान लो ये आज तक का जो सर्वे है यहाँ तक किया गया है, तो उसको हमेशा डॉटेड लाइन से शो करता है, हमेशा डॉटेड लाइन से इस तरीके से, और साथ में डेट लिख दिया हुआ रहेगा कि 19/10/2022 की सर्वे आज का किया हुआ है इस तरीके से। मान लो 20 दिन के बाद तुम लोग खोल कर देखोगे तो पता चल जाएगा कि ये लास्ट सर्वे किया गया है, डॉटेड लाइन से मतलब यहीं तक सर्वे किया गया है और किस डेट को किया गया है 19/10/2020 को। तो वही है यहाँ पे, whenever the plan is brought up to date then position of the working shall be shown by the dotted line drawn through the ends of the working and such dotted line shall be marked with the date of the last survey, ठीक है ना। ये वैसा ही अंडरग्राउंड देखो, ये अं-, ये अंदर का दिख रहा है, ये ऊपर का दिख रहा है, ठीक है ना। तो जो सरफेस फीचर बता रहे थे ना, ये मान लो अंडरग्राउंड का हो गया, ये कहीं वर्किंग है और ये बाउंड्री हो गया, मान लो सरफेस यही उसका बाउंड्री हो गया, तो बाउंड्री के अंदर और यहाँ से 200 मीटर के डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, ये मान लो 200 मीटर का डिस्टेंस है, तो जो भी सरफेस फीचर रहेगा उसको हम लोग शो करेंगे। ये कौन सा प्लान है? ये भी underground plan है जिसमें पैनल वगैरह दिखाया जा रहा है। पैनल हो गया, इनटेक, रिटर्न, ये सब दिखाया। अब ये टाइप्स ऑफ प्लान नहीं है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट है। ये क्या है कि हम लोग सेक्शन कब दिखाएंगे, कि मान लो कोई सीम है तो उसका होता है ना कि इस तरीके से सीम गया हुआ है, ठीक है ना, तो इसका हम लोग इस तरीके से सेक्शन दिखाते हैं, vertical projection ले लिए सीम का इस तरीके से, ठीक है ना, ये कोई सीम है। तो इसमें क्या बोल रहा है कि जब सीम का इंक्लाइनेशन, जो एवरेज इंक्लाइनेशन रहेगा वो 30 डिग्री से ज्यादा रहेगा हॉरिजॉन्टल से, जब सीम का एवरेज इंक्लाइनेशन 30 डिग्री से ज्यादा रहेगा तो हम लोग वन और मोर वर्टिकल माइन सेक्शन और सेक्शन जैसा कि रिक्वायर्ड रहेगा रीजनल इंस्पेक्टर के द्वारा, जो दिखाया क्या vertical projection, मतलब इस तरीके से प्रोजेक्शन ले लिया जाएगा। ये मान लो कोई सीम है और सीम का एवरेज इंक्लाइनेशन 30 डिग्री से क्या है ज्यादा है, 30 डिग्री से ज्यादा है, 30 डिग्री नहीं है, मोर देन 30 डिग्री, ये ध्यान रखना है। कोई टेस्ट में हम ऐसा ही क्वेश्चन देते हैं, 30 डिग्री पे पूछ देंगे, तो ध्यान रखना है। तो उस केस में <clears throat> vertical projection शो करने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन जब 30 डिग्री से ज्यादा हो जाएगा तो उस केस में हम लोग को vertical projection प्लान में शो करना पड़ता है। इस तरीके से vertical projection लिया जाता है, या vertical projection जो बोलेगा रीजनल इंस्पेक्टर, जितना बोलेगा लेने के लिए 1 2 3 4 5 6 7 8, तो रीजनल इंस्पेक्टर जो बोलेगा तो उसके अकॉर्डिंग फिर हम लोग vertical projection लेंगे, ठीक है ना। अब सेकेंड केस आता है, ये दोनों केस इंपॉर्टेंट है, जहां पे ओपन कास्ट वर्किंग है, in case of mine having open cast working, ठीक है ना, तो जो वर्टिकल माइन सेक्शन या जो vertical projection दिखाएंगे ना, वो सीम का इंक्लाइनेशन कुछ भी रहे, ये अंडरग्राउंड की बात था, ये किसकी बात था, अंडरग्राउंड की बात था कि अंडरग्राउंड में 30 डिग्री से ज्यादा अगर इंक्लाइनेशन रहेगा सीम का तो हम लोग vertical projection दिखाएंगे, सीधा सिंपल ध्यान रखो। और ओपन कास्ट के केस में क्या है कि इंक्लाइनेशन कुछ भी रहे, irrespective of the inclination of the seam, seam का इंक्लाइनेशन कुछ भी रहे, हॉरिजॉन्टल रहे, वर्टिकल फुल्ली वर्टिकल रहे, या स्टिपली जो बोलते हैं ना स्टिपली डिपिंग, मॉडरेटली डिपिंग, कुछ भी रहे, 10 डिग्री 20 डिग्री 30 डिग्री 50 70 80 कुछ भी रहे, हमको सीम का इंक्लाइनेशन से यहाँ कुछ लेना देना नहीं है। हम लोग को क्या करना है, जो vertical projection दिखाएँगे ना वो हर एक 100-100 मीटर के अंतराल पे, ये vertical projection मान लो ये 100 मीटर हो गया, ये दूसरा 100 मीटर हो गया, तो प्रत्येक 100-100 मीटर के इंटरवल पे हम लोग लॉन्गिट्यूडनल मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में as well as vertical direction में हम लोग हमेशा सेक्शन दिखाएँगे, प्रोजेक्शन दिखाएँगे। बस ये ध्यान रखना। ये 100 मीटर है, ओपन कास्ट के केस में इंक्लाइनेशन से कोई लेना देना नहीं है। इंक्लाइनेशन कहाँ आता है, जब अंडरग्राउंड की बात करते हैं 30 डिग्री से ज्यादा होगा तो वहां की वहां पे बात आता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ए बी सी था, ठीक है ना। ए में क्या था, surface plan, बी में क्या था, underground plan, सी में क्या था, vertical projection of mine section और वर्किंग करके, ठीक है ना, ये सी हो गया, क्योंकि आगे बढ़ेंगे ए बी सी डी करके लिख देता है इसलिए। अब दिखाना है कि ventilation plan में क्या दिखाना है, तो ये ध्यान रखो कि ये डी में दिया हुआ ventilation plan, ventilation plan में अंडरग्राउंड में वेंटिलेशन से रिलेटेड जो भी चीज है, वेंटिलेशन से रिलेटेड जो भी चीज है, हवा का डायरेक्शन क्या है, air crossing, ventilation door, stopping, ventilation को कंट्रोल करने के लिए जो डिवाइस लगा रहे हैं, रेगुलेटर लगा रहे हैं, बूस्टर फैन, ऑक्सिलरी फैन, कुछ भी रहे वो सारा को दिखाना है। जिस पॉइंट में हम लोग एयर का क्वांटिटी मेजर कर रहे हैं, स्टॉपिंग दिखाएँगे, प्रत्येक रूम जो यूज किया जा रहा है इन्फ्लामेबल मटेरियल को स्टोर करने के लिए वो सारा दिखाएँगे। इसमें क्या एक्सेप्शन वाला चीज है जो माइंड में नहीं रहता है, वो क्या है कि जो स्टोन डस्ट बैरियर होता है ये ventilation plan में शो करते हैं, पंपिंग हो गया, टेलीफोन हो गया और एम्बुलेंस स्टेशन हो गया, ये भी हम लोग ventilation plan में शो करेंगे। प्रत्येक जो हॉलेज रोडवे हो गया, ट्रेवलिंग रोडवे हो गया, ये भी हम लोग ventilation plan में शो करेंगे, ठीक है ना। तो ये ये चीज आ जाता है तो वहां पे माइंड मतलब एग्जाम में माइंड काम नहीं करता है कि ventilation plan है तो पंपिंग दिखाने की क्या जरूरत है, एम्बुलेंस स्टेशन दिखाने की क्या जरूरत है, तो वो दिखाना है, ध्यान रखना है। ventilation plan में पंपिंग स्टेशन, टेलीफोन और एम्बुलेंस स्टेशन दिखाना है, क्योंकि तीनों इमरजेंसी वाला चीज है। और इधर फायर फाइटिंग वगैरह जानते ही हो कि ventilation plan में शो करना ही है। तो इसमें सिर्फ जो इम्पोर्टेंट था वो बताया है, ठीक है ना, कि ये तीन चीज से ही क्वेश्चन आ जाता है। स्टोन डस्ट बैरियर भी है कि अगर कोल डस्ट एक्सप्लोजन वगैरह को रोकना है तो हम लोग माइंस में स्टोन डस्ट बैरियर का जगह जगह व्यवस्था करके रखते हैं, ठीक है। अब बाकी ध्यान रखना वेंटिलेशन से रिलेटेड कोई भी चीज आ जाएगा सारा ऑप्शन में होगा सिर्फ, और ये तीन एक्स्ट्रा है, ठीक है ना, पंपिंग स्टेशन वगैरह अलग हो गया। तो ये क्वेश्चन वहीं से आता है, देखते हैं क्वेश्चन है क्या कहीं पे।
नहीं है, ठीक है। बस ventilation plan का वो ध्यान रखना है, वो ए बी सी डी में आ गया ventilation plan. देखो ventilation plan ये है, ठीक है ना, लॉन्ग वॉल वर्किंग दिखा रहा है, जो भी है इनटेक रिटर्न दिखा रहा, दिखा रहा है यहाँ पे। ये गोफ एरिया दिखा रहा है। अब एक आता है joint survey plan, ये ई में दिया हुआ। ए में क्या पढ़े हम लोग, surface plan, बी में क्या पढ़े underground plan, सी क्या था vertical projection सेक्शन, डी में क्या था ventilation plan, ई में क्या पढ़ रहे हैं joint survey plan. Joint survey plan मतलब क्या कि ये मान लो इधर एक माइंस है, ठीक है ना, ये माइंस का बाउंड्री यहाँ है और इधर दूसरा माइंस है। तो जब हम लोग का वर्किंग है ना विद इन साठ मीटर वाला रेंज में आ जाएगा, इधर वाला भी या इधर से भी। अब कॉमन बाउंड्री है, ये क्या है, बाउंड्री कॉमन बाउंड्री है, ये भी माइंस ए है, ये माइंस बी है, दोनों के लिए बाउंड्री क्या है, कॉमन है। तो अगर हम लोग कॉमन बाउंड्री के 60 मीटर के अंदर वर्किंग में पहुँच जा रहे हैं तो joint survey plan में वो चीज को शो करना रहता है। तो joint survey plan का जब भी बात आएगा तो 60 मीटर माइंड में डाटा ध्यान रखना है। और सेकेंड केस क्या दिया हुआ है कि कॉमन बाउंड्री हो गया। सेकेंड केस ये हो रहा है कि ये अपना माइंस है, ठीक है ना, ये दूसरा माइंस है, ठीक है ना। लेकिन होता है ना कि माइंस का बाउंड्री, ये जरूरी नहीं कि जहाँ माइंस खत्म हो रहा है वही बाउंड्री हो जाए, बाउंड्री इधर भी हो सकता है। तो ये माइंस वाला बोले है कि मेरा बाउंड्री यहाँ है, ठीक है ना, ये माइंस वाला बोल रहा है कि मेरा बाउंड्री यहाँ तक है, और ये माइंस वाला बोल रहा है कि मेरा बाउंड्री यहाँ तक है, ऐसा कुछ बोल दिया सिचुएशन मान लो। तो उस केस में यहाँ पे जो काम करने वाला है इसके अगर 60 मीटर के विदिन में पहुँच गया, 60 मीटर वाले रेंज में पहुँच गया, या ये माइंस वाला ये जो क्लेम कर रहा है आपकी मेरा माइन बाउंड्री ये है, और ये क्लेम कर रहा है क्या ये माइंस वाला कि मेरा माइन बाउंड्री ये है, या हो सकता है यहाँ भी हो सकता है ये क्लेम यहाँ कर रहा है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, मैं एग्जाम्पल के लिए समझाया है। तो उस केस में क्या होगा कि जैसे ये 60 मीटर ये जो बाउंड्री क्लेम कर रहा है, यहाँ का ऑनर क्लेम कर रहा है यहाँ का बाउंड्री है, यहाँ का ऑनर क्लेम कर रहा है यहाँ का बाउंड्री, तो जैसे ही इस बाउंड्री के 60 मीटर के रेंज में पहुंचेगा तो उसको भी joint survey plan में शो करना है। उसी को दिखाया हुआ यहाँ पे डिस्प्यूटेड बाउंड्री, मतलब क्लियर बाउंड्री नहीं है, उसमें लड़ाई झगड़ा चल रहा है, वो ऑनर बोल रहा है मेरा यहाँ तक बाउंड्री है, ऑनर बोल रहा है यहाँ तक मेरा बाउंड्री है, तो वो दोनों 60 मीटर के रेंज में दिखा देना है।
अब देखो joint survey plan में क्या दिया हुआ है, showing the details required under clause B of this sub regulation. Clause B कहाँ था, है ना, ये अंडरग्राउंड वाला। तो उस केस में ये सारा चीज भी दिखाना रहेगा सर, मतलब joint survey plan में जो बी वाला दिया हुआ है underground plan, ये सारा चीज भी वहां दिखाया जाएगा। लेकिन joint survey plan में ध्यान रखना वो 60 मीटर वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट, वही क्वेश्चन आता है 60 मीटर वाला। एमसीक्यू क्वेश्चन सोल्व करना तो वहां पे 60 मीटर से रिलेटेड बहुत ज्यादा क्वेश्चन मिलेगा। इसमें क्या है, मतलब Mine Plan और सेक्शन जो पढ़ रहे हैं इसमें यही तीन डाटा मिलेगा, 60 मीटर, 120 मीटर और 200 मीटर, और एक स्पॉट लेवल का मिलेगा वो 150 मीटर वाला। बस यही चार डाटा पे पूरा ये कंप्लीट है Mine Plan सेक्शन, ठीक है ना। geological plan कितना स्केल होता है यार, geological plan का कहीं उसका देख लेते हैं, आज तो नोट्स में लिखा हुआ नहीं है geological plan. हाँ, geological plan का जो आरएफ रहेगा ना वो five thousand is to one रहेगा। ये सर्कुलर जो है पैंसठ नाइनटीन सिक्सटी फोर के अकॉर्डिंग, ठीक है ना।